VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं आपको कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली नवमी, जिसे कि अक्षय नवमी और आंवला नवमी के नाम से जाना जाता है, आइए आज मैं आपको अक्षय नवमी की कथा सुनाने जा रहा हूँ। इस कथा को सुनने मात्र से मनुष्य को सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। मैं पंडित विजय मिश्रा। मान्यताओं के अनुसार अक्षय नवमी के दिन ही द्वापर युग का आरंभ हुआ था और भगवान विष्णु ने कुष्मांडक राक्षस का अंत किया था। इस दिन किया गया पुण्य कार्य कभी भी खत्म नहीं होता। इस दिन पूजा, तप और पवित्र नदियों में स्नान करने से अक्षय पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूरे नियम और निष्ठा के साथ पूजन किया जाता है। आंवला वृक्ष के नीचे भोजन ग्रहण करना यह अनंत पुण्य दायक माना गया है। तो आइए सुनते हैं अक्षय नवमी की कथा के बारे में। एक समय की बात है, एक व्यापारी और उसकी पत्नी जो कि काशी में रहते थे, उनकी कोई संतान न थी। इसी कारण व्यापारी की पत्नी हमेशा ही दुखी रहती थी और उसका स्वभाव भी चिड़चिड़ा सा हो गया था। एक दिन उसे किसी ने कहा कि अगर वो संतान चाहती है तो वह किसी जीवित बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे दे, इससे उसको संतान की प्राप्ति होगी। उसने यह बात अपने पति से कही, लेकिन पति को यह बात फूटी आंख भी ना भाई। पर व्यापारी की पत्नी को संतान प्राप्ति की चाह थी। उस चाह ने इस तरह उसे बांध दिया था कि उसने अच्छे और बुरे समझने की शक्ति का भी त्याग कर दिया था और एक दिन एक बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे दी, जिसके परिणाम स्वरूप उसे कई रोग हो गए। अपनी पत्नी की यह हालत देख व्यापारी बहुत दुखी हुआ। उसने इसका कारण पूछा, तब उसकी पत्नी ने बताया कि उसने एक बच्चे की बलि दे दी है, उसी के कारण ऐसा हुआ है। यह सुनकर व्यापारी को बहुत ही क्रोध आया और उसने उसे बहुत मारा और पीटा। पर बाद में उसे अपनी पत्नी की दशा देखकर उस पर दया आ गई और उसने उसे सलाह दी कि वो अपने इस पाप की मुक्ति के लिए गंगा में स्नान करे और सच्चे मन से प्रार्थना करे। व्यापारी की पत्नी ने वही किया। कई दिनों तक गंगा स्नान किया और तट पर पूरी श्रद्धा के साथ पूजा की। इससे प्रसन्न होकर माता गंगा ने एक बूढ़ी औरत के रूप में व्यापारी की पत्नी को दर्शन दिए और कहा कि उसके शरीर के सारे विकार, सारे रोग और कष्ट दूर हो जाएंगे। उसको एक माता गंगा ने व्रत बताया, जो कि कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन पड़ता था। उस दिन वृंदावन में आंवले का व्रत रख उसकी पूजा करेगी तो उसके सभी कष्ट दूर होंगे। व्यापारी की पत्नी ने बड़े विधि और विधान के साथ पूजा और अर्चना की और उसके शरीर के सभी कष्ट रोग दूर हो गए और उसे सुंदर शरीर की प्राप्ति हुई, साथ ही उसे पुत्र की भी प्राप्ति हुई। तब से ही महिलाएं अपनी संतान प्राप्ति की इच्छा से Amla Navami का व्रत रखती है, जिसे Amla Navami और अक्षय नवमी के नाम से जाना जाता है। अक्षय नवमी के दिन किया गया दान पुण्य अत्यंत लाभकारी होता है। इस दिन ब्राह्मणों को भोजन कराए, उन्हें दान दक्षिणा दे, गरीबों को भोजन कराए। इस दिन किसी के ऊपर क्रोध ना करे, दिन भर व्रत उपवास रहे, शाम के वक्त भगवान का शुभ मुहूर्त के अनुसार पूजन करे। इस दिन सत्यनारायण भगवान का भी पूजन करना अत्यंत पुण्यदायक माना गया है। इस दिन भगवान सत्यनारायण का पूजन करे और सत्यनारायण की कथा श्रवण करे, इससे अनंत पुण्यों की प्राप्ति होगी तथा भगवान विष्णु माता लक्ष्मी का कृपा बना रहेगा। बिना दैव इच्छा से मनुष्य के पास कुछ नहीं होता, तो भगवान का सच्ची श्रद्धा के साथ सेवा करे, उनके ऊपर चिंतन करे, मनन करे, तो यह आपके लिए अत्यंत लाभकारी होगा। तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।